नमस्कार जोहार आदाब मैं हूँ आपका अजाद और आप देख रहे हैं जोहार न्यूजी इस समय हम आए वे हैं जारकान के उप्राइदानी दुमका में और यह हिजला पहार है हिजला मेला इसी जगह पर लगता है वो इसका अलग ही इतिहास है 1890 इस्वी के आसपास में य मैं जड़ू है एस्वी के टाह puntos में आपका शवी के उप्राइदानी द्सिरे टेला में आपका वारू स्पास्णा इसे सका अटाद के थांका शोड़ू है कर देजला मयोंका में आपका अ झाल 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 तो आप लोग यहां पर हिजला में रहते हैं यहां मेला साल में के बार लगता है यहां का जो हिजला के इस्तिति जो अभी देख रहे हैं मतलब उजडाल जैसा लग रहा है एसी रहता है तो यदि हिजला मेला ने पर यटक छेत्र में विख्चित कर दिया आता है तो आपको ऐसा लगता है ना कि यहां पर आएका शुरुद बढ़ता आप लोग जैसे लोगों के लिए बढ़ेगा अगर अच्छा रहेगा तो आप प्रेटक बनेगा तो कि यहां तो खुबसुरत नजरा बहुत नहीं है चार तरफ से पहाल से घिरा हुआ है एक साइड नदी है सरकार इस पर ध्यान नहीं देरा यहां की लोगों के लिए फैदा होता होता है अगर सरकार ध्यान देगा इसमें तो हम लोग के लिए अच्छा रहेगा जहां सुंद्र केले आप गंदगी पानि आता है कि और देखने के पनी नहीं रहा करा really काला हो गनल्टा कि अब कर फारिम तो आप में pick do is uso मतब तो आप ये गरामीन से सुने कि परियतक के आपार संभावना हिजला को है हिजला पे तो सभी आके अपने राजनिती करते हैं हिजला मेला देखने भी आते हैं लेकिन वो मात्र दो से चार दिन यहां पर जो रोनक रहता है वो देखने की मिलता है उसके बाद साल भर यहां बिरान रहती और ये हिजला मेला का एक अलग है इतिहास रहा है और आज ये नया इतिहास नहीं है 100-500 साल-200 साल पहले का इतिहास है लेकिन आज भी जो स्विधा मुलगुद जो स्विधा यहां की एक पहचान जो है उसे मिलनी चाहिए थी अभी तक अधुरा है इसे के करामिन बताते हैं कि इधर नदी भाती थी जहां वो लोग पानी भी पिया करते थे लेकिन आज सहर की जो गंदनाली गंदगी है वो बहा करके इस नदी को दूसित कर दिया है अब यहां का पानी जहरीला हो गिया है अगदम काला हो गिया है अब ऐसे में बता यह सुरत नजा रहा है यदि सरकार इस पर ध्यान दी होती और इसे परियटक के छेतर विक्षित क्या होता तो जरूर यहां जो हिजला ग्राम बासी है इन्हें रोजगार का एक आयका एक सुरत मिलता लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है क्या नहीं मुद्द आपका प्राया कहा घर हमा जजली घर ह소ले तो इंदो हिजला मै आप देख रहे हैं कितना साल सहके यह देखते हैं नहीं है लिकिशे लोग आता है फिता काटता है नेता लोग बादा करके चला जाता है हिजला मेला जब तक रहता तब यह रोनक रहता कि सालों भर रोनक रहता है इतने सुन्दर सुन्दर पहाड है गाच है इधर नदी है इतने सुन्दर जगा है सरकार ध्यान कहें देता है इसको सुन्दर बनाने के लिए सुन्दर बनाने से हम ही लोग को तकलिफ होगा ना क्या तकलिफ होगा तो आप लोग का दुकान दारी चलेगा दुकान खोलिएगा हो सकता ऐसा होगा की नहीं होगा यह लोग करते हैं और सबते हैं खाना पर नखाये है ना तहम करते हैं अपर उठाई उपर उठाई घुलेट इससे कुछी करते हैं ACHULTCHA कुट्ता म मारते हैंि क्ऊट्चा मारते हैं घर लटी भक्री सब करता है ना क्या नामें तुम्हें तहका है क्या क्षेगा। हाई कोनी स्कूल में लाजकत में दिया इंजिल आदम का सब्सक्राइब पिताजी कर नाम क्या है पापा कर नाम क्या है कर दो कहां गर हुआ अभी इधर क्या कर रहा है गेर पलकी चला रहा है क्या नाम है अब वो अनन सरें कौन क्ला से पढ़ता है अब इधर क्या कर रहा है क्या करने आए गया चला रहा है बहुत ही सुन्दर अभव ही लगता है राजके मेला लेकिन यह मेला मात्र 2-4 तिन तक यहां पर रोणक रहता है उसके बात यह स्थान ब्राण होती है आप इसकी सुन्दरता देखेंगे तो यह हमारे पीछे आप देख सकते हैं पहाल पहाल जो है इतनी खुफसत है और उसके नीचे यह मेला लगता है और ठीक आप उसके पीछे आप देखेंगे तो यह हमारे पीछे इधर नदी है तो यह सुन्दर काफी खुफसत जगा है लेकिन सरकार यदि इस पर ध्यान दी होती एक परियटक छेतर के रूप में इसका विकास क्या होता तो यहां पर जो लोग है उन्हें एक रोजगार मिलता लेकिन ऐसा होने पाय किया है और जो भी सरकार आई बस राजनेती करके चली गई है और इस हितिहास रहा है कि यहां पर जब भी जल villain जो है वह घॉतन करते हैं अगर कोई सरकार यह मंत्री विधायक ने यह तो वह सरकार भी चली गई है या किसी उपायुक्तूञत यह उन्हीं एसी मानियता है, एसी मानियता देखने को मिली है, यह और यह देख सकते हैं, यह पर हरतरे का परदस्नी लगता है इस ग्राउंड के अंदर में, और पूरा मेदान जो है, हिजला मेला का जो मेदान है, वो सजधस्के हिजला मेला के समय में तियार हो जाता है, और भी आपको य नदी में जो पानी है वो काला हो चुका है अब यहां का पानी इतना दूसित हो चुका है कि यहां की ग्रामिन जो है उस पानी को उप्योग नहीं कर पा रहे हैं इसमें आप सहरी जो छेतर है या सहर में जो भी प्रादिकारी है उस पर आप क्या कहिएगा आप जानी रहे हैं और ये हमारे पीछे बोट लगा हुआ है ऐखार सो नब्वे का बोट लगा वह उन्य स्व बाइस लिखा हुआ है बहुत कुछ मिट चुका है तो इस ला मिला का अलग ही तिहास है रोनक है आप देख सकते हैं कि यह मुख्य द्वार है कि ला मिला का